तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे? हम लोग पढ़ रहे थे parallel plate capacitor, is it right? Okay, और पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में how much energy store in the capacitor वो हम लोग देख लिए थे, करेक्ट है ना? और वो कितना आया था स्टूडेंट? यस, अगर यहाँ पे क्यू है और यहाँ पे माइनस क्यू है, then energy stored in the capacitor आया था, हम लोग जो डिराइव किए थे Q square by twice C. Next question, वो एनर्जी स्टोर्ड एक्चुअल में कहाँ पे एनर्जी स्टोर्ड रहेगा? तो ideally it is very important to note that ideally क्या यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में? इस चार्ज के वजह से, इन दोनों चार्ज के वजह से क्या यहाँ पे आइडियली इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ है, यहाँ है, नहीं है? तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड एक्चुअली भाई है कहाँ? तो सर वो इलेक्ट्रिक फील्ड पैरेलल प्लेट में वो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स इन दोनों प्लेट के बीच के वॉल्यूम में है, राइट? इन दोनों प्लेट के बीच में जितना भी वॉल्यूम है वहाँ पे एक प्लेट से आउट होकर दूसरे प्लेट पे इन किया है, फॉल किया है, तो उसके बीच में वो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स है। तो जहाँ पे इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स है वहाँ पे ही तो ये पोटेंशियल एनर्जी स्टोर रहेगा, Q square by twice C, is it right? Okay, तो इसका volume of volume between the parallel plate आप बता पाएंगे कितना वॉल्यूम रहेगा अगर इसका सरफेस एरिया सेपरेशन डी है और A is the surface area और ए है सरफेस एरिया, तो क्या हम लोग ए इंटू डी बोल सकते हैं? यस।
तो एनर्जी, टोटल एनर्जी स्टोर और डिवाइडेड बाय वॉल्यूम, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? Potential energy per unit volume, potential energy per unit volume, और जिसको हम लोग यू का नाम दिए हैं, करेक्ट। और ए कितना है? Q square by twice C, is it right? और डिवाइडेड बाय वॉल्यूम कितना है? ए इंटू डी ना। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम किसी को? ऐसे लिख सकते हैं सर, एक ही बात है, राइट। ए से ऊपर मल्टीप्लाई करके ए से ए, ए टर्म ए से ऊपर भी मल्टीप्लाई किए, नीचे भी मल्टीप्लाई किए, इज इट राइट? अब हम लोग क्या क्यू बाई ए का स्क्वायर, ए कितना हो गया स्टूडेंट? सर ए तो हो गया sigma square, is it right? Sigma square A two epsilon naught A by D, क्या लिख पाएंगे बोलिए? हाँ करेक्ट है ना। मैं सी का वैल्यू पुट कर दिया, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस को epsilon naught A by D, D से डी कैंसिल हो गया, ए से ए कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ से क्या हम लोग इसके लिए U equal to half epsilon naught sigma square, यहाँ तक तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप एक काम कीजिए, सिग्मा से ऊपर भी मल्टीप्लाई कीजिए और नीचे से भी मल्टीप्लाई कीजिए, half epsilon naught sigma by epsilon naught लिख पाएंगे? देखिए तो सही है। और भाई यही तो है electric field, in electric field का magnitude inside the parallel plate capacitor. Parallel plate capacitor के अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड ये रहेगा, राइट, दिस वन। तो half epsilon naught E square. मैं आपसे प्रॉमिस किया था कि देखिए अभी मेरे ऊपर ट्रस्ट कीजिए, मैं कहीं ना कहीं इसको प्रूफ कर दूंगा। मैंने प्रूफ कर दिया इसको, ये फार्मूला एग्जिस्ट करेगा, half electric potential per unit volume equal to half epsilon naught E square. ये प्रूफ किए हैं सिर्फ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर लेकर, बट ये हर जगह के लिए वैलिड रहेगा, करेक्ट है एवरीवन?
दिखा दीजिए। इसको हटाएँ, हो गया एवरीवन। चलिए, अब तक हम लोग सिर्फ एक ही कैपेसिटर को लेकर काम कर रहे थे, चाहे वह स्फेरिकल कैपेसिटर था या सिलेंड्रिकल कैपेसिटर था या पैरेलल प्लेट कैपेसिटर था, is it right? अब यहाँ पे लिखिए कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर, और पहला पॉइंट बनाइएगा, first point, sometimes समटाइम्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मैं capacitance of capacitor with dielectric medium नहीं पढ़ाया हूँ, डाइलेक्ट्रिक स्लैब, क्योंकि डाइलेक्ट्रिक स्लैब को अभी मैं इंट्रोड्यूस ही नहीं किया हूँ, क्योंकि वहाँ पे मुझे सीरीज और पैरेलल का हेल्प कॉन्सेप्ट का रिक्वायरमेंट लगता। तो पहले मैं इस चीज़ को डील करूँगा, उसके बाद वहाँ पे वापस आऊँगा, ठीक है। Sometimes we are facing, sometimes we are faced with combination of capacitors. Sometimes we are faced with combination of capacitors, comma, this combination may be quite complicated. This combination may be quite complicated. This combination may be quite complicated. Quite complicated का मतलब हुआ कि आपको जिस दो पॉइंट के बीच में इक्विवेलेंट निकालना रहेगा वो आपको पता ही नहीं चलते रहेगा, ठीक है। ड्रॉ कीजिएगा। कैपेसिटर को हम लोग ऐसे दिखाते हैं स्टूडेंट, इस सिंबल से, ठीक है। और जितना बात यहाँ पे बोलेंगे सबको ध्यान से समझिएगा। ड्रॉ कीजिए। हो गया।
दो सी फोर हो सकता है ना भाई, सेम ही कैपेसिटेंस का कैपेसिटर दो हो सकता है। चलिए इसको चेंज कर देते हैं, तो सी फाइव करते हैं इसको, ठीक है। मैं इसको सॉल्व नहीं करने जा रहा हूँ, पहले मैं आइडिया बताऊँगा कैसे इसको क्या करना है, ठीक है। यहाँ तक आ गए, ओके एवरीवन। और तब आपसे पूछा जाएगा फाइंड द इक्विवेलेंट, मतलब कैपेसिटर तो एट है ना, टोटल कैपेसिटर एट है, इस एट को मैंने एक सर्किट, कैपेसिटर का सर्किट बना लिया, right. It is kind of combination of capacitors. मेरा, मैंने आठ कैपेसिटर को ऐसे लगा दिया। अब उसके बाद आपसे पूछा जाएगा equivalent capacitance of this combination between. अब जब भी किसी कॉम-, सर कॉम्प्लिकेटेड कॉम्बिनेशन दिया रहेगा तो सिर्फ ऐसे क्वेश्चन नहीं रहेगा कि find the equivalent capacitance of the this combination, उसमें प्रॉपर पॉइंट बताया रहेगा कि find the equivalent capacitance between this two point, okay. ऐसा नहीं कि बस इसको हटा दिए, एक क्वेश्चन मीनिंगलेस रहेगा। सिर्फ अगर मैं ये बोलता ऐसे कि find the equivalent capacitance of this combination, इसका कोई सेंस है या मीनिंगलेस क्वेश्चन हो जाएगा किसके बीच में, राइट। That's why इस टाइप का कॉम्बिनेशन में इनिशियली ऐसे दिया रहेगा, कोई दो पॉइंट मार्क क्या रहेगा, जैसे मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया। अब मैं बोला आपसे कि find the equivalent capacitance between A and B of this combination, इस पूरे कॉम्बिनेशन में का ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या रहेगा। अब आपका क्वेश्चन हो सकता है कि सर क्या ऐसा भी हो सकता है कि ऐसे दिया रहे ए और डी के बीच में? बिल्कुल हो सकता है। तो क्या ए और बी के बीच में जो निकालेंगे और ए और डी के बीच में क्या फर्क पड़ेगा? बिल्कुल फर्क पड़ जाएगा, ओके। इसका मतलब ऐसा बनाकर मैं कोई भी दो पॉइंट के बीच में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस पूछूँगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस मुझे ए और बी के बीच में, तो equivalent capacitance between A and B का मतलब है कि ए और बी के बीच में जो भी मुझे नजर आ रहा है उन सबको हटाकर मैंने हटा दिया और उसके बदले ए और बी के बीच में वैसा एक सिंगल कैपेसिटर डाला जाए जो वही काम करे जो इतना सारा कैपेसिटर मिलकर ए और बी के बीच में काम कर रहा है, करेक्ट ना।
में नाम ही है equivalent capacitor, capacitor between equivalent capacitance of capacitor between A and B. तो इसका मतलब है कि इन सब के बदले एक सिंगल कैपेसिटर डाला जाए जो वही फंक्शन करे ए और बी के बीच में जो इतने सारे कैपेसिटर मिलकर कर रहा है। पहला पॉइंट समझ में आ गया आपको? इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है? दस आदमी काम कर रहा है, उसके बदले एक ही आदमी कैपेबल है काम करने के लिए, राइट? इक्विवेलेंट टू टेन परसेंट के इक्विवेलेंट एक पर्सन हो गया, राइट? तो वैसे एक पहला थीम, थीम है। और आप लोग थोड़ा बहुत तो क्लास किए होंगे स्कूल में, क्या आपको देखकर सीरीज और पैरेलल कहीं पर नजर आ रहा है? अगर आप सीरीज और पैरेलल का थोड़ा बहुत अगर पढ़े होंगे, मैंने नहीं पढ़ाया है, बट एक्चुअल में जो आपको कॉन्सेप्ट होगा उसके अकॉर्डिंग ना ही यहाँ पे सीरीज है ना ही पैरेलल है, मतलब ये कॉम्प्लिकेटेड कॉम्बिनेशन है, is it right? तो जहाँ पे सीरीज और पैरेलल नहीं नजर आएगा तो वहाँ पे क्या करना है, वहाँ पे जिसके बीच में निकालना है उस पे आप क्यू चार्ज दीजिए उस पॉइंट पे, यहाँ पे क्यू और यहाँ पे क्या माइनस क्यू। वजह, वजह है कि आपको तो इसके बीच में ए और बी के बीच में सिंगल कैपेसिटर ही सोचना है ना, तो सिंगल कैपेसिटर आता तो क्या करता है, यहाँ पे क्यू है यहाँ पे माइनस क्यू देते हैं, is it right? वही काम हम लोग यहाँ पे सोच रहे हैं। इसका, इसका मतलब है तो sir is it capacitance, equivalent capacitance of combination depends on charge? मेरा भी आंसर है नो, बट ये निकालने का, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालने का एक तरीका है कि आज के बाद किसी भी कॉम्प्लिकेटेड कॉम्बिनेशन में जिस दो पॉइंट के बीच में कैपेस-, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालने के लिए दिया जाएगा, उन दोनों पॉइंट में किसी एक पॉइंट पे क्यू और दूसरे पॉइंट पे माइनस क्यू देते हैं, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। और उसके बाद C A B equal to क्या करना है, आपने किस पे पॉजिटिव दिया, इस पे पॉजिटिव और इस पे निगेटिव, तो सी ए बी के लिए क्या, Q by V A minus V B. यहाँ तक समझ में आ गया, यही तो मेरा बेसिक बात था, करेक्ट। इसका मतलब सर मैंने क्यू तो दे दिया, अब कुछ नहीं है, ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेंगे। भाई ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना ही अपने आप का कमाल का बात हो जाएगा, वही तो मेन टास्क है। और ए और बी के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस निकालेंगे वो एक्चुअल में कैपिटल क्यू के टर्म में आ जाएगा। किसके टर्म में आ गया एवरीवन? कैपिटल क्यू के टर्म में, is it right? और क्यू और क्यू आपस में कैंसिल हो जाएगा, अब बचेगा सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू कैपेसिटेंस का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे क्यू और माइनस क्यू दे रहे हैं, इस पे क्यू दिया रहे, इस पे माइनस क्यू, तो फॉर मोमेंट क्यू को गिवन मान लीजिएगा, नोन क्यू को क्या मान लीजिएगा, आप क्यू दे रहे हैं तो इसको प्रॉब्लम सॉल्विंग पर्पस के लिए क्यू को नोन मानना है, ठीक है एवरीवन।
बोलते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। और अब यहाँ पे देखें, and it is very important to note that दो पॉइंट के बीच में displacement is it depend on path? Sir दो पॉइंट के बीच में displacement does not depend on path, right? In similar fashion आज के बाद किसी भी सर्किट, चाहे वो रेसिस्टेंस का सर्किट हो या कैपेसिटर का सर्किट हो या आरसी सर्किट हो या कोई भी सर्किट हो, किसी भी सर्किट में दो गिव, टू गिवन पॉइंट के बीच का potential difference does not depend on path, correct? इसका मतलब है कि ए से बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए अगर मैं इस रास्ते से चला गया तो वही वैल्यू आएगा जो ए और बी के बीच में है। मैं लिखवा दूंगा इस पॉइंट को, ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए ऐसे गया, सेम वैल्यू मिलेगा। या ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए इस रास्ते से गया, ऐसे आया, फिर ऐसे आया, फिर ऐसे आया, फिर ऐसे गया, तब भी सेम वैल्यू मिलेगा। Is it right? तो एक बात का तो कॉन्फिडेंस हो गया ना कि potential difference between two given point, कोई भी, not only A and B, circuit में किसी भी दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस डिपेंड नहीं करेगा। किस पे डिपेंड नहीं करेगा? पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, करेक्ट? और एक काम हम लोग कर रहे हैं, it is very important to note that इसमें मैंने ए पे क्यू दिया और बी पे माइनस क्यू दिया, करेक्ट? और एक चार्ज डालते ही, चार्ज को डालते ही जहाँ पे जितना चार्ज जाना रहेगा वो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा सारे कैपेसिटर में, वो सारे चार्ज कैपेसिटर में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, समझे एवरीवन? तो भाई जब चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा तो चार्ज फिर रेस्ट में आएगा, रेस्ट में आ गया। और जब इलेक्ट्रोस्टैटिक में चार्ज रेस्ट में है तो conductors are equipotential, correct? Conductors are equipotential. यहाँ तक समझ में आया आपको? इसका मतलब है कि पॉइंट ए का पोटेंशियल, पॉइंट ए का पोटेंशियल, यहाँ का पोटेंशियल, इस प्लेट का पोटेंशियल और इस प्लेट का पोटेंशियल डिफरेंट रहेगा या सेम रहेगा? यहाँ से देखिए जहाँ तक मेरा मार्कर जा रहा है, पॉइंट ए, ए प्लेट और ए प्लेट, नहीं लगता है पॉइंट ए और this plate, capacitor नहीं बोल रहा हूँ, प्लेट बोल रहा हूँ, कैपेसिटर का होना तो प्लेट, ए प्लेट और ए प्लेट, और यहाँ के हर पॉइंट सेम पोटेंशियल पे, correct? According to concept of equipotentiality of conductor, correct है ना? दूसरी बात यहाँ देखिए तो ए प्लेट, ए प्लेट और ए प्लेट, इसमें चार्ज का फ्लो तो हो नहीं रहा है, क्योंकि होगा कैसे, यहाँ तो वैक्यूम है, राइट। तो नहीं लगता कि ए प्लेट, ए प्लेट और ए प्लेट, ये तीनों कंडक्टिंग वायर से अटैच है, तो इन तीनों प्लेट का दिस, दिस एंड दिस क्या क्या सेम पोटेंशियल रहेगा? Conductors are equipotential when charge are, charge is in rest. Okay everyone, इस कॉन्सेप्ट के वजह से this plate, this plate and this plate all are at equipotential. हाँ ना बोलते रहिएगा, इंपॉर्टेंट है। ओके ओके, तो इतना बात समझ में आ गया। अब यहाँ देखिएगा, ए प्लेट और ए प्लेट द ए से अटैच है, बट क्या ए प्लेट इससे अटैच है? नहीं अटैच है, राइट। तो यहाँ पे अगर क्यू चार्ज देंगे, यहाँ पे अगर क्यू चार्ज दे दिए हैं, तो एक क्यू चार्ज इस कैपेसिटर के इस प्लेट पे भी जाएगा और इस प्लेट पे भी जाएगा, एग्री। लेकिन भाई अगर इस पे गया क्यू वन, तो क्या इस पे लिख सकते हैं क्यू माइनस क्यू वन? वजह इन दोनों प्लेट को मिलाकर तो चार्ज क्यू होना पड़ेगा फ्रॉम कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। यहाँ से चार्ज तो यहाँ से फ्लाई करेगा नहीं, तो it is very important to note that जिसको मैंने ऐसे डॉटेड से सर्किल बनाया वो आपस में जुड़ा हुआ है, लेकिन क्या वो दूसरे से जुड़ा हुआ है? दूसरे से नहीं जुड़ा हुआ। इसका मतलब है कि इन, इस सेक्शन को आप यहाँ से हटा भी सकते हैं खींचकर, नहीं इस सेक्शन को हटा सकते हैं यहाँ से पुल करके, इज इट राइट? इस सेक्शन को सर हम लोग हटा सकते थे, करेक्ट है ना? ए पार्ट, ए पार्ट और ए, क्या इसमें से किसी से भी जुड़ा हुआ है रिजिडली? तो नहीं जुड़ा हुआ है, तो अगर आपका मर्जी रहेगा तो इन तीनों को क्या खींचकर बाहर कर सकते हैं? कर सकते हैं, जुड़ा रहेगा तब ना फंसेगा कि हाँ नहीं यहाँ पे जुड़ा हुआ इसे फिक्स है, राइट। तो जिसको मैंने डॉटेड किया तो भाई ये क्या इसके टच में है?
ये इसके टच में नहीं है, करेक्ट है? इसका मतलब है कि यहाँ पे अगर क्यू चार्ज दिए हैं तो वो क्यू चार्ज क्या कहाँ कहाँ पे बटेगा, इस पे और इस पे जाएगा, करेक्ट? तो अगर इस पे मैंने बोला कि इस क्यू का क्यू वन यहाँ चला गया तो बाकी क्यू माइनस क्यू वन कहाँ पे जाएगा, इस प्लेट पे जाएगा, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज से, क्योंकि ये चार्ज दो ही प्लेट पे जाएगा, करेक्ट? अब हाँ ना बोलेंगे ही नहीं। यहाँ तक समझ में आया आपको बात? चलिए अब यहाँ पे देखें, कैपेसिटर का एक क्वालिटी था कि कैपेसिटर के फेसिंग फेस ए फेसिंग सरफेस पे इक्वल एंड अपोजिट चार्ज रहता है, राइट? ये पहले पढ़ाए हैं, या प्लेट का। तो यहाँ पे अगर क्यू वन है तो क्या यहाँ पे माइनस क्यू वन बोल सकते हैं? बोल सकते हैं। और यहाँ पे क्यू माइनस क्यू वन है तो क्या यहाँ पे ये बोल सकते हैं? जो कैपेसिटर के फेसिंग सरफेस पे चार्ज का मैग्नीट्यूड सेम रहता है बट साइन में जस्ट अपोजिट, इस क्वालिटी का मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ, ठीक है एवरीवन? तो यहाँ पे अगर इस सरफेस पे क्यू वन आया तो यहाँ पे डैम श्योर माइनस क्यू वन आएगा, यहाँ पे क्यू माइनस क्यू वन तो यहाँ पे damn sure minus Q minus Q one. ये बात को समझ लीजिए, यहाँ तक हो गया। अब नेक्स्ट स्टूडेंट जिसको मैं इस, और हम लोग का कोशिश रहना चाहिए इस टाइप का स्विच कॉम्बिनेशन के लिए कि मिनिमम से मिनिमम वेरिएबल लाएं, मिनिमम से मिनिमम वेरिएबल को लाएं, क्योंकि वेरिएबल अगर आप ज़्यादा कर दिए, जितना आप मैक्सिमम वेरिएबल कर दिए और आप उतना आपसे इक्वेशन ही सॉल्व डेवलप नहीं, आपने वेरिएबल कर दिया पाँच और इक्वेशन आप सिर्फ चार ही बन पा रहा है, तो क्या सॉल्व हो पाएगा आपसे प्रॉब्लम? आपसे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, समझे? करेक्ट। चलिए अब यहाँ देखिएगा शहबाज, आपने चार्ज कहाँ पे रख डाला था? ए और बी पे ना? आप पॉइंट ए और बी पे चार्ज डाले थे। अब पॉइंट ए के टच में ए प्लेट था, ए प्लेट था, ए प्लेट तो नहीं था। और यहाँ देखिए इस, इसको जो जिसको मैंने डॉटेड किया है, ये किसी के टच में है? ध्यान से देखिए तो नहीं है। तो before putting charge on A, इस पे इन दोनों पे चार्ज जीरो था, करेक्ट?
After putting charge on A, अभी भी तो इन दोनों पे चार्ज जीरो होना पड़ेगा according to conservation of charge, क्योंकि ये दोनों आइसोलेटेड है, किसी के टच में नहीं था, राइट। यहाँ तो सर यहाँ पे जो चार्ज आया, यहाँ पे जो चार्ज आया वो इंडक्शन के वजह से आया। ऐसा भी तो गॉस लॉ में इसी दिन के तो आप लोगों को पढ़ाया गया था। गॉस लॉ में ऐसा क्वेश्चन नहीं सॉल्व किए हैं कि दो प्लेट है, इस एक पे क्यू दिया, इस पे जीरो चार्ज, तब भी तो यहाँ पे चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन सिखाए थे ना कि यहाँ पे क्यू बाई टू, यहाँ पे क्यू बाई टू, तो यहाँ पे क्यू बाई टू, बट यहाँ पे माइनस क्यू बाई टू हो जाएगा, दोनों को मिलाकर जीरो। क्यों? क्योंकि ये आइसोलेटेड है, राइट। यहाँ पे अगर इनिशियली चार्ज इस पे जीरो है तो चार्ज जो डेवलप हुआ due to electric field, but यहाँ पे कं-, यहाँ पे चार्ज जो डेवलप हुआ तो हम लोग को कंजर्वेशन ऑफ चार्ज भी फॉलो करना पड़ेगा। तो इन दोनों प्लेट को मिलाकर अभी भी तो जीरो होना पड़ेगा, एग्री? यस। तो यहाँ पे माइनस क्यू वन, तो इस पे प्लस क्यू वन लिखेंगे। यहाँ पे अगर माइनस क्यू वन लिख रहे हैं तो यहाँ पे प्लस क्यू वन, कोई पूछेगा क्यों लिख रहे हैं तो क्या बोलना है कि इन दोनों प्लेट को मिलाकर चार्ज को जीरो होना पड़ेगा, इज it right? ये बहुत बड़ा बात है, ब्रह्मास्त्र रहेगा कैपेसिटर का प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अब बताइए यहाँ पे क्यू टू, तो क्या यहाँ पे माइनस क्यू टू बोल सकते हैं, facing surface, sorry Q one, तो यहाँ पे क्यू वन, यहाँ पे प्लस क्यू वन मैंने क्यों दिया? क्योंकि सर यहाँ पे माइनस क्यू वन आपने दे दिया, और इन दोनों को मिलाकर, इस प्लेट और इस प्लेट को मिलाकर, ये प्लेट दोनों हवा में है, वैक्यूम में है, किसी का टच में नहीं था, अब तो किसी के टच में नहीं था तो इस पे चार्ज इनिशियली जीरो था, तो अभी भी टोटल चार्ज जीरो ही रहेगा। इवन if इस पे अगर माइनस क्यू वन हुआ due to induction, due to induction का मतलब कि एक फील्ड से यहाँ से किसी प्लेट से इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स जाकर चार्ज को अपनी तरफ पुल किया, बट ओवरऑल ये दोनों अपने आप को कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को फॉलो करना पड़ेगा इन दोनों को, राइट। चार्ज यहाँ से फ्लाई करके यहाँ तो आया नहीं है, तो यहाँ पे माइनस क्यू वन, तो इस पे, इस प्लेट पे क्या प्लस क्यू वन बोलेंगे, that's why कि दोनों को मिलाकर जीरो हो जाए। चलिए, और यहाँ पे प्लस क्यू वन, तो यहाँ पे क्या माइनस क्यू वन लिख सकते हैं, facing surface to each other, yes. यहाँ तक किसको प्रॉब्लम? तो अभी तक मैंने कितना वेरिएबल को इन्वॉल्व किया, हाउ मेनी वेरिएबल? सिर्फ एक variable, a small Q one, is it right? अभी एक क्वेश्चन मत कीजिए कि सर ऐसा क्यों डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, अपने आप आपको रिप्लाई मिल जाएगा मैंने डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा क्यों किया है। अब यहाँ देखिए, अब इस प्लेट का तो आपको पता है ना कि इस प्लेट पे कितना चार्ज आया है, कितना आया है, इतना आया है, राइट।
जिसको मैंने ऐसे डॉटेड से सर्किल किया उसके अंदर कितना प्लेट आ गया देखिए तो, बोलना है भाई प्लीज़, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बोलिए। तीन प्लेट है राइट, और वो तीन प्लेट क्या डायरेक्टली ए और बी से अटैच था? नहीं, ये तो बिल्कुल हवा में है। इन तीनों प्लेट को चाहेंगे तो आप बाहर निकाल, खींच के निकाल सकते हैं, राइट। यहाँ पे वैक्यूम ना, यहाँ पे वैक्यूम, यहाँ पे वैक्यूम। इसका मतलब है कि initially before putting the charge on A, इन तीनों पे चार्ज जीरो रहा होगा, करेक्ट। तो अब ए पे अगर चा-, चार्ज डालेंगे तो इन, नहीं लगता कि अभी भी कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को फॉलो करेंगे तो जीरो ही रहेगा, जीरो होना पड़ेगा, राइट। तो इससे फायदा ये रहेगा कि कम से कम वेरिएबल इन्वॉल्व होना होगा। तो मान लेते हैं कि इस पे क्यू टू, इस पे कितना क्यू टू, तो भाई इस पे क्यू टू और इन तीनों को मिलाकर जीरो करना है, तो इस पे क्यू टू और इस पे minus Q, minus Q one, तो इस पे कितना डालें कि तीनों को मिलाकर जीरो हो, क्योंकि चार्ज इन तीनों का, इन तीनों प्लेट का sum of charge always zero रहेगा, because ये किसी के टच में नहीं था, ये आइसोलेटेड था, ये तीनों प्लेट आइसोलेटेड था, एक दूसरे के टच में था बट बाकी किसी के टच में नहीं था। और अब before putting the charge Q on point A, अगर इन तीनों पर चार्ज जीरो था तो अभी भी ऑल the time charge तो इन तीनों को मिलाकर जीरो ही रहेगा एवरीवन, ठीक है। तो बोलिए एक क्यू टू और यहाँ पे minus Q minus Q one, तो इस पर कितना, तो sir Q minus Q one और माइनस क्यू टू, क्या मैंने सही लिखा? देख लीजिए, अब तीनों को जोड़कर देखिए जीरो ही मिलेगा, राइट, इन तीनों का सम। तो अभी तक बस एक दो वेरिएबल आ पाया, Q one and Q two, right. अब यहाँ पे अगर चा-, चार्ज पता चल गया तो इसका फेसिंग सरफेस से बता पाएंगे, इक्वल एंड अपोजिट, क्या इतना लिख पाएंगे, ठीक है ना। और यहाँ पे क्यू टू, तो यहाँ पे कितना लिख पाएंगे, minus Q two. Okay everyone, अब it is very important to note that यहाँ पे मान लेते हैं क्यू थ्री, तो क्या इस प्लेट, इस प्लेट, इस प्लेट, इन तीनों प्लेट का सम ऑफ चार्ज जीरो बोल सकते हैं? तो यहाँ पे क्यू थ्री, तो यहाँ पे क्यू थ्री और यहाँ पे this one, तो इस पे कितना आएगा बोलिए?
ठीक है ना, विथ माइनस क्या है, हाँ ठीक है, देख तो मैंने सही लिखा, ओके। एक बार देख लीजिएगा स्टूडेंट, कहीं पे मिस्टेक तो नहीं हो रहा है, मिस्टेक होता तो सारा काम गड़बड़ हो जाएगा समझाने का। माइनस क्यू थ्री हो गया, इसका प्लस कर दिया, हाँ ठीक है, ओके। यहाँ पे क्या रहेगा student, minus Q three, is it right. Now it is very important to note that, यहाँ देखिए जिसमें मैं डबल टिक लगाने वाला हूँ उसको देखिएगा, कितना पे डबल टिक लगाया, चार पे, राइट। ये चारों एक दूसरे से, ये चार प्लेट एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, is it right. But इसको खी-, ऐसा लग रहा है कि सर इन चारों को खींचकर अलग कर सकते हैं। ये चारों ए, ए, ए और ए जुड़ा हुआ है, बट ये इससे जुड़ा हुआ नहीं है, करेक्ट। तो इसका मतलब है कि this plus this up plus this up plus this, इन चारों का सम ऑफ चार्ज जीरो रहना चाहिए according to conservation of charge. क्या मैंने सही बोला? यस। वजह sir, before putting, before putting Q charge, capital Q charge on point A, this, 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 इस, इन, इन चारों पे चार्ज जीरो था। After putting charge, charge no doubt develop हुआ है ड्यू टू इंडक्शन। इंडक्शन का प्रोसेस समझते हैं ना, एक गॉस लॉ में पहला क्लास कंडक्टर पढ़ाया था, तो एक कॉपर का प्लेट यहाँ पे रखा था, यहाँ पे कैपिटल क्यू, तो यहाँ पे माइनस, यहाँ पे प्लस, कुछ ऐसा हो गया था। This is called induction, right. तो चार्ज तो डेवलप हुआ है, बट अभी भी कंजर्वेशन ऑफ चार्ज हम लोग फॉलो करेंगे। तो इस तरीके से इस प्लेट पे कितना चार्ज आना चाहिए, टेल मी, ताकि इन चारों का सम जीरो हो जाए। Sir Q one, Q two and Q three, देखिए मैंने सही लिखा, यस। वजह तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको हेल्प कौन कर रहा है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज हेल्प कर रहा है, राइट। अब it is very important to note that, यहाँ तक तो आ गए ना। इसका मतलब है कि अगर एक कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट अगर आपको नहीं रहता कंजर्वेशन ऑफ चार्ज वाला, और किस किस प्लेट को आइसोलेटेड बनाएँ और किस किस प्लेट पे चार्ज का सम जीरो करना है, वो अगर कॉन्सेप्ट नहीं रहता तो अभी तक बहुत सारा वेरिएबल आ गया होता, क्योंकि total different different type of capacitor आठ था, राइट।
बट एक कंजर्वेशन ऑफ चार्ज के हेल्प से अभी तक कितना वेरिएबल सिर्फ हम लोग डेवलप कर पाए, तीन वेरिएबल ही डेवलप कर पाए हैं, right. Small Q one, small Q two, small Q three. अरे यहाँ देखिए, इस पे अगर Q one plus Q two plus Q three, तो इस पे कितना आएगा स्टूडेंट चार्ज? यहाँ तक सही है। And it is very important to note that इस प्लेट पे अगर ये चार्ज है तो इस प्लेट पे कितना चार्ज रहेगा, सही है ना। अब एक काम करें, इस प्लेट और इस प्लेट के चार्ज को जोड़िए तो कितना होता है, इस प्लेट, दिस प्लेट जिस पे ट्रिपल टिक लगा रहा हूं, उन दोनों प्लेट का चार्ज को जोड़िए कितना आता है, माइनस कैपिटल क्यू। आना भी चाहिए था, वजह इस पॉइंट पे जो माइनस क्यू दिए हैं वही तो इस पे, इस पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, राइट। तो इन दोनों का जोड़कर तो माइनस क्यू के बराबर आना भी चाहिए था और आ भी गया, करेक्ट है यहाँ तक। इसका मतलब है कि इस कॉम्प्लिकेटेड सर्किट में मैंने जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन किया परफेक्टली करेक्ट किया, कहीं पे कुछ मिस्टेक हम लोग से नहीं हुआ है। और इसमें हम लोग दो चीज़ का लाभ उठा रहे हैं, किसका किसका एडवांटेज उठाया मैंने, दो बातों का एडवांटेज उठाया, कंजर्वेशन, आइसोलेटेड सिस्टम पहचानने का, राइट। ये बात अगर आज के क्लास में नहीं बोलते ना कि ऐसे चीज़ों को सोचना चाहिए तो बंडल ऑफ वेरिएबल आ जाता अभी तक। बट ये आइसोलेटेड, कौन कौन सा प्लेट आइसोलेटेड है और किस किस प्लेट पे कौन कौन सा प्लेट आपस में जुड़ा हुआ है और आइसोलेटेड किससे आइसोलेटेड है, और जो आपस में कौन कौन सा प्लेट मिलाकर आइसोलेटेड सिस्टम बना हुआ है और उस आइसोलेटेड सिस्टम पे सम ऑफ चार्ज जीरो वाला कॉन्सेप्ट लेकर हम लोग को कम से कम वेरिएबल डेवलप कर पाए। और लास्टली आए तो इन दोनों का सम होना चाहिए, माइनस क्यू आया है और होना भी चाहिए था माइनस क्यू, क्योंकि जो यहाँ पे मैं चार्ज इस पॉइंट पे दिया वो सिर्फ इस प्लेट और इस प्लेट पे जाएगा डायरेक्टली, राइट, क्योंकि यही दो प्लेट पॉइंट बी से डायरेक्टली अटैच था, करेक्ट। तो यहाँ तक आ गए। अब बोलिए हाउ मेनी वेरिएबल, क्योंकि कैपिटल क्यू को आपने नोन मान लिया है तो वेरिएबल सिर्फ है small Q one, small Q two, small Q three. यहाँ तक, यहाँ तक आइएगा, यहाँ तक लिख लीजिए, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा। डिस्ट्रीब्यूशन दिखाइए, हो गया। यहाँ तक समझने में किसी को प्रॉब्लम? एवरीवन? ओके, इसको हटाएं थोड़ा डायग्राम को नीट एंड क्लीन करने के लिए।
चलिए अब हम लोग चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन ऑलरेडी कर चुके हैं। हम लोग को पता है कि इस प्लेट पे कितना है, इस प्लेट पे कितना है, सब चार्ज हम लोग को पता है। Is it right? चलिए स्टूडेंट, जो मैंने नंबर दिया है पॉइंट का, वो लिखिए तो पॉइंट का नंबर। हो गया, हो गया ना? ओके। चलिए, मेरे पास कितना लूप है, कितना इस टाइप का लूप बना है? तीन ना? How many? One two and three, right? First, second and third, इस टाइप का थ्री लूप हम लोग के पास बना है। तो क्या हम लोग V C minus V C equal to zero बोल सकते हैं? कोई प्रॉब्लम भाई? सेम पॉइंट पे यहाँ से चलें, it is very important to note that जिस पॉइंट से चलेंगे अब वापस अगर उसी पॉइंट पे सर्किट पे आ जाएँगे तो उन-, उस पॉइंट का तो पोटेंशियल सेम ही रहेगा। तो V C minus V C equal to zero, यहाँ तक करेक्ट है?
ओके, अब V C minus V C को क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, V C minus V D अब plus V D minus V G अब plus V G minus V K अब plus V K minus V H अब plus V H minus V C. देखिए तो लास्ट में बात तो यही रह गया ना, डी माइनस डी किया प्लस डी कर दिया, माइनस जी की वी जी किया प्लस वी जी कर दिया, माइनस वी के किया प्लस वी के कर दिया, माइनस वी एच किया प्लस वी एच कर दिया, राइट, एग्री। मतलब अभी भी लास्ट में V C minus V C नजर आया, ठीक है ना। बट अगर गौर से देखिएगा तो आप सर्किट में घूम गए हैं, यहाँ से यहाँ आए, करेक्ट, फिर यहाँ से यहाँ आए, फिर यहाँ से यहाँ आए, फिर यहाँ से यहाँ आए, और यहाँ से यहाँ आ गए, करेक्ट। आपने पूरा एक इस सर-, सर्किट में जिस पॉइंट से चले उसी पॉइंट पे वापस आ गए, और किसी सर्किट में जिस पॉइंट से चलेंगे उसी पॉइंट पर अगर वापस आ जाएंगे तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये पॉइंट का पोटेंशियल तो सेम ही था, राइट। इसका मतलब जो ऊपर वाला मैंने लिखा, मैंने इस सर्किट में इस लूप में मैंने एक कंप्लीट एक चक्कर लगाया, जहाँ से चला था वापस उसी पॉइंट पे आ गया, तो जहाँ से चलेंगे वापस उसी पॉइंट पे आ जाएंगे तो ले देकर तो जीरो ही वैल्यू आएगा, इसलिए मैंने V C minus V C equal to zero लिखा और इसी को मैंने ऐसे एक्सटेंड किया। यहाँ तक समझ में आएगा तो मैं आगे बढ़ूंगा। यस, क्या सबसे पहले ये बताइए, क्या ये लिख सकते हैं V C minus V C equal to zero? Sir obviously लिख सकते हैं, राइट, सेम ही पोटेंशियल। क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं? अभी इसको इधर मत देखिए, minus D plus D, sir बात तो एक ही है ना, कट के तो यहाँ पे कुछ नहीं रहेगा। Minus V G, V, V G plus V G zero, एक ही बात है ना स्टूडेंट। तो सर बात तो इसी को ऐसे लिख दिया आपने, करेक्ट है। अब देखिए, बट एक्चुअली मैंने क्या किया, मैं सी से डी पे आया हूँ। कहाँ से कहाँ आया हूँ? सी से डी पे। मैं इस कैपेसिटर को क्रॉस किया और कैपेसिटर को अगर क्रॉस करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक अक्रॉस the capacitor, यहाँ पे कॉर्नर में देखिए तो कॉर्नर सब नज़र आ रहा है, ठीक है।
V M minus V N के लिए क्या लिखिएगा अगर इसका कैपेसिटेंस ये तो क्यू बाई सी, एग्री। इसका मतलब है कि it is very important to note that M से अगर मैंने इस प्लेट से इस प्लेट पे आ गया, इस प्लेट से इस प्लेट पे आ गया, तो मेरा पोटेंशियल क्या इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ? अगर ये पॉजिटिव प्लेट है निगेटिव प्लेट, करेक्ट, इस प्लेट से इस प्लेट पे आ जाएँगे तो मेरा पोटेंशियल डिक्रीज हुआ, राइट। तब उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Potential drop. क्या बोलेंगे? Potential drop. मान लेते हैं कि आप अभी टेन वोल्ट पे हैं और टेन वोल्ट से सिक्स वोल्ट वाले पॉइंट पे आ गए, यहाँ से यहाँ चलकर आ गए, राइट, तो आपका पोटेंशियल इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ? डिक्रीज हुआ। और तब आपसे पूछेंगे your potential drop equal to what? Drop मतलब डिक्रीज, और डिक्रीज ऑलवेज होता है initial minus final, right. That's why when we are moving from point M to point N, then how much potential drop? Sir, Q by C रहेगा, initial this minus this, right? तो लेकिन अगर V M minus V N Q by C है, तो अगर मैं इस, इस पॉइंट से इस पॉइंट पे आता, इस पॉइंट से एन से एम पे, तब क्या लिखते? V N minus V M equal to लिखते क्या? माइनस क्यू बाई सी। अगर ये क्यू बाई सी है तो ये minus Q by C, correct. लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ देखिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए एक, एक और चीज़ आपने ऑब्जर्व किया, इस प्लेट से इस प्लेट पे आए हैं तो इसका चार्ज यहाँ पे नज़र आ जाता है, राइट। और इस प्लेट से इस प्लेट पे आए हैं तो इसका चार्ज नज़र आता है, करेक्ट। इसलिए फास्ट होने के लिए मैं आपको एक टेक्निक देता हूँ कि अगर इस प्लेट से इस प्लेट पे आते हैं, एम से एन पे आते हैं, तो V M minus V N के लिए इसका चार्ज लेकर सी से डिवाइड कर दीजिएगा, और इस प्लेट से इस प्लेट पे आते हैं तो इसका चार्ज लेकर डिवाइड कर दीजिएगा। बात तो एक ही है सर, यहाँ से यहाँ तक आए तो क्यू बाई सी, तो इसका उल्टा करेंगे तो माइनस क्यू बाई सी तो होना ही चाहिए था, बट उसमें ऑब्जर्व तो हो गए, कहीं पे हम लोग को कन्फ्यूजन से बचा भी देगा, थोड़ा फास्ट भी हो जाएँगे, राइट। ओके, तो अब हम लोग सी से डी पे गए, हम लोग ऐसे घूम रहे हैं सर्किट में, नीलांजन, सी से डी पे आए, राइट। तो सी से डी पे आए तो वी सी माने, तब यहाँ से V C minus V D, यहाँ देखिए इसको देखिए, V C minus V D का मतलब we are going from where to where, point C से पॉइंट डी, राइट। तो पॉइंट सी से पॉइंट डी, तो this is the potential drop when we are going from C to D, is it right.
और जब डी से जी पे जाएंगे तब क्या लिखेंगे, V D minus V G, क्योंकि इसके यहाँ से यहाँ जाएंगे तो एक पोटेंशियल ड्रॉप हम लोग को लेना पड़ेगा इस प्लेट, इस capacitor के along, is it right? Okay. और यहाँ बाद में चार्ज पुट कर लेंगे। और जी से के पे आ गए, सर जी से के पे आने का मतलब कुछ था ही नहीं, लेकिन जस्ट हम मैंने लिख दिया। आपको नहीं था कि पोटेंशियल वाइज जी और के सेम, सेम पॉइंट है? पोटेंशियल वाइज जी और के डिफरेंट पॉइंट था या सेम पॉइंट था? तो इसके बदले जीरो लिख देंगे, करेक्ट। और वी के माइनस वी एच, तो वी के माइनस वी एच इसका मतलब यहाँ से यहाँ आए हैं, तो सर इसके क्रॉस तो एक वैल्यू मिलेगा, करेक्ट। बट यहाँ से के से एच पे आए हैं तो इसका चार्ज बाई सी कर दीजिएगा। किसका चार्ज? इस प्लेट का charge by C, is it right. और उसके बाद V H minus V C, V H minus V C, V H minus V C, मतलब कहाँ से? एच से सी पे, तो एच से यहाँ इस, इस, इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जाए या इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जाए, अलग बात या सेम बात? सर ये पॉइंट और ये पॉइंट तो पोटेंशियल वाइज एक ही है ना, करेक्ट। तो क्या V H minus V C, अब देखिए इस पे चार्ज कितना आया था, आप लोग थोड़ा मुझे बताते रहिएगा। ये कोई क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर रहे हैं, प्रॉपर थ्योरी पढ़ा रहे हैं कैसे इसको सॉल्व करेंगे, और सो प्रैक्टिस के लिए छोटा छोटा सर्किट बनाएंगे, ये तो समझाने के लिए। तो यहाँ पे क्या था बताइए तो, क्यू वन, और यहाँ पे क्या था माइनस क्यू वन, यहाँ पे क्या था Q one minus Q one, यहाँ पे कितना लिए थे हम लोग क्यू माइनस क्यू वन, यहाँ पे क्या माना था क्यू टू ना, यस, तो यहाँ पे क्या था माइनस क्यू टू, एग्री, बाकी बाद में कर लेंगे। और इक्वल टू जीरो लिखें, इक्वल टू जीरो। अच्छा V C minus V D के बदले क्या क्यू माइनस क्यू वन अब बाई सी वन लिख सकते हैं एवरीवन, इसके बदले। अब plus V D minus V G equal to क्या लिखें, क्या Q two by C four लिख सकते हैं? अब वी जी माइनस वी के इसके बदले क्या लिखें सर, जीरो, राइट। अब प्लस वी के माइनस वी एच कितना लिखें, क्यू वन बाई इसका नाम क्या था सी थ्री ना, Q one by C three या minus Q one by C three. आप इस प्लेट से इस प्लेट पे जा रहे हैं, वो देखिएगा जिस प्लेट से जिस प्लेट पे जाएंगे, राइट, ये V H minus V K Q one by C three रहता तो V, V K minus V H कितना हो रहेगा, वहां देखिएगा यस, अदरवाइज मिस्टेक हो जाएगा, ठीक है। Minus Q one by C three. और V H minus V C कितना रहेगा? First minus Q one by C two ना, और इक्वल टू what? Zero. ध्यान से देखिए, अब इसको हटाएं ऊपर वाले को, ये जो इक्वेशन डेवलप हुआ एवरीवन, ये मेरा इक्वेशन फर्स्ट होगा। अब एक मिनट, let me finish. ये मेरा इक्वेशन फर्स्ट है और मुझे ऐसा ऐसा मिनिमम तीन इक्वेशन चाहिए क्योंकि मेरे पास अननोन तीन है। कितना अननोन है? क्यू वन, क्यू टू और Q three, is it right? तो मिनिमम तीन इक्वेशन। इस पूरे इक्वेशन में अननोन कौन है? क्या सी थ्री अननोन है? C one, C two, C three, C four, इन सब का तो वैल्यू, न्यूमेरिकल वैल्यू दिया रहेगा, is it right? C one, C two, C three, C four, इन सब का न्यूमेरिकल वैल्यू दिया रहेगा, करेक्ट है एवरीवन? मतलब सी वन, सी टू ये सब था, पता था। इसमें अननोन क्या था? क्यू वन या क्यू टू या क्यू थ्री, यही अननोन था। यहाँ से एक इक्वेशन मिल गया। इसका मतलब इसमें एक बार सी से चले और सी पे वापस आ गए, एक इक्वेशन डेवलप हो गया। वैसे ही इस सेकेंड लूप में डी से चलेंगे और डी पे वापस आ जाएंगे, एक और इक्वेशन डेवलप होगा, करेक्ट? और वैसे ही ई से चलेंगे और वापस ई पे आ जाएंगे, एक और इक्वेशन डेवलप हो जाएगा। और आपको कितने इक्वेशन का रिक्वायरमेंट था? तीन इक्वेशन का, और तीन लूप था। लेकिन मान लीजिए कि आप तीन से ज़्यादा आपके पास अननोन आ जाता, पाँच छः अननोन, तो क्या आप इक्वेशन बना पाते? चाहकर भी आपसे नहीं बन पाता। इसका मतलब है कि यहाँ पे मेरे पास तीन लूप ही था और तीन ही इक्वेशन बन पाया, तो मुझे तीन इक्वेशन का ही रिक्वायरमेंट था, ठीक है एवरीवन? तो इस तरीके से एक बार इसमें मूव कर गए, एक बार इसमें मूव कर जाएंगे और एक बार इसमें मूव कर जाएंगे, और इस तरीके से मेरे पास तीन इक्वेशन रहेगा और अननोन भी ती-, तीन है। और Q one, Q two, Q three इन सब का वैल्यू मैं क्यू के टर्म में निकाल लूँगा, ठीक है? क्यू के टर्म में C one, C two, C three जिसके टर्म में भी, बट इसमें क्यू वन का, क्यू टू का, क्यू थ्री का कैपिटल क्यू के टर्म में आ जाएगा वैल्यू, ठीक है एवरीवन? यहाँ तक समझ पाए थीम? चलिए, ये कोई प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, एक मिनट, मैं एक कोई मैं प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, मैं प्रॉब्लम सॉल्व करने का तरीका पे अभी डिस्कस कर रहा हूँ कि how to minimise the unknown. तो अननोन को पहले मिनिमम करने के लिए मैंने आइसोलेटेड सिस्टम का यूज़ किया, राइट, और कंजर्वेशन ऑफ चार्ज का पहला पॉइंट सीखे आप लोग।
उसके बाद जब हम लोग चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कर चुके, चार्ज का जब डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका, तब हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो भी अननोन है क्यू वन क्यू टू, तो सर इसका Q one Q two Q three चाहिए क्यों, तो क्यों चाहिए उसको लास्ट में आंसर पता चल जाएगा क्यों चाहिए। हाँ बोलिए, क्या बोले? अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ। इस, इस लूप में एक बार घूम जाइए, इस लूप में एक बार घूम जाइए, और इसमें एक बार घूम जाइए, ठीक है। अब किसी स्टूडेंट का माइंड में चलेगा कि सर यहाँ से चलकर वापस एक ऐसे घूम जाएँगे तो सर और भी तो बन सकता था लूप। वो तीन इक्वेशन में से वही तीन में से कोई एक रिपीट हो जाएगा आपका, कुछ नया इक्वेशन नहीं मिलेगा, ठीक है। ये मेरा ऑब्जर्वेशन है करंट इलेक्ट्रिसिटी वगैरह सब जगह के लिए, ठीक है। अब पक्का करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ लिया होगा, किरचॉफ्स लॉ भी पढ़े होंगे। एक minute let me finish. Kirchhoff's law भी तो पढ़े होंगे। करंट इलेक्ट्रिसिटी स्कूल में थोड़ा बहुत पढ़ाया गया है, रिप्लाई करना है भाई, हाँ या ना में। इतना सारा सुबह शाम तक स्कूल करते हैं, थोड़ा बहुत तो पढ़ाया गया होगा। तो पूछते हैं तो बोलते क्यों नहीं है, क्या समस्या है आप लोग को? उसमें क्या पढ़ाया गया किरचॉफ्स लॉ में? दो लॉ पढ़ाया होगा, पढ़ाया गया होगा, एक जंक्शन लॉ राइट, और एक लूप लॉ, करेक्ट। तो लूप में जितना लूप रहेगा उतना ही इक्वेशन लूप से आप ले सकते हैं एडवांटेज। लूप अगर दो है तो जैसे यहाँ पे लूप तीन है, वन टू थ्री, तो इससे मैक्सिमम तीन इक्वेशन आप डेवलप कर पाएँगे। आप सोचिएगा कि इन, इन तीनों को इंडिविजुअली डेवलप कर लिए और फिर सोचिएगा एक और डेवलप करते हैं इन दोनों को मिलाकर एक, राइट। तो आपको उसी तीन इक्वेशन में से कोई इक्वेशन रिपीट हो जाएगा। अभी बातों को सीखिए, समझिए, ये अच्छा है ना कि आइडिया मिल गया, आपका मेहनत बच जाएगा। नहीं तो इस कॉन्फिडेंस में कि मैं तो बहुत सारा लूप क्रिएट कर दूँगा, अननोन पे अननोन बना लीजिएगा आप, लास्ट में सॉल्व ही नहीं होगा आपसे, करेक्ट। इसमें मेरा इस यहाँ पे फर्स्ट प्राइम टारगेट क्या रहा, फर्स्ट प्राइम टारगेट मेरा रहा और सबसे ब्रह्मास्त्र का काम किया ये आइसोलेटेड सिस्टम वाला कॉन्सेप्ट। अगर ये नहीं जानते तो इतना सारा अननोन हो जाता कि ये क्वेश्चन तो सॉल्व होने का बहुत दूर की बात हो जाती है, ठीक है एवरीवन। अच्छा यहाँ पे हो गया। अब उसी तरीके से इसमें घूमेंगे तो एक और इक्वेशन बनेगा, उसी तरीके से इसमें मूव करेंगे तो एक और इक्वेशन बनेगा, राइट। और तीन इक्वेशन बनेगा और उन तीनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम लोग क्या निकाल लेंगे, हम लोग निकाल लेंगे क्यू वन, और क्या निकाल लेंगे क्यू टू, और क्या निकाल लेंगे क्यू थ्री। किसके टर्म में, in terms of what, in terms of capital Q, और इसमें C one C two C three भी तो रहेगा कुछ, in terms of capital Q and C one C जो भी कैपेसिटर, राइट। मतलब इसके टर्म में निकाल लेंगे और कुछ और वैल्यू रहेगा, ये सब सी वन सी टू जो भी रहेगा देखा जाएगा, ठीक है।
मतलब हम लोग तीन लूप में मूव कर गए और तीन इक्वेशन को सॉल्व किए। अब देखिए, अब हम लोग का काम, एक्चुअल काम क्या था, इतना ड्रामा जो हम लोग किए हैं, एक्चुअल काम था सी ए बी निकालने का, राइट। और C A B equal to what, Q by V A minus V B, correct है ना एवरीवन? ओके। और Q by V A minus V B, तो क्या V A minus V B को वी ए माइनस, इस पॉइंट का नाम क्या दिए थे जरा बताइए तो, क्या V A minus V D अब plus V D minus V E अब प्लस, इसका नाम क्या था, एफ, यस। क्या ऐसे लिख सकते हैं? देखिए तो, तो सर आपने तो बोला था, आपने तो बोला था कि V A minus V B चाहिए, आप तो यहाँ पे लास्ट में एफ आ गया। तो भाई वी बी और वी एफ अलग बात है पोटेंशियल वाइज। इस पॉइंट का पोटेंशियल है, इस पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंट पोटेंशियल है या सेम पोटेंशियल है? Direct V E minus V B कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लास्टली तो हम अब देखिए इससे हम लोग को फ़ायदा हो जाएगा, V A minus V B V D तो हम लोग निकाल पाएंगे कैसे? तो sir V A minus V D के लिए ए लिख देंगे, क्यू माइनस क्यू वन और डिवाइडेड बाई सी वन, ठीक है ना, Q minus Q one divided by C one. और it is very important to note that ये स्मॉल क्यू वन किसके टर्म में रहेगा, फर्स्ट कैपिटल क्यू के टर्म में रहेगा, राइट। वैसे ही वी डी माइनस वी निकाल पाएंगे तो sir V D minus V के, वी डी के लिए हम लोग चार्ज, यहाँ का कितना चार्ज था, शायद यहाँ का चार्ज था क्यू, बोलिए तो स्टूडेंट इस प्लेट का चार्ज कितना था, माइनस क्यू वन और माइनस क्यू टू और डिवाइडेड बाई इसका capacitor का नाम क्या दिए थे, सी फाइव। और क्यू वन और small Q one small Q two ये भी तो कैपिटल क्यू के टर्म में रहेगा, तो क्या यहाँ से कैपिटल क्यू कॉमन लेंगे, यहाँ से भी तो इन दोनों में, इसमें भी तो कैपिटल क्यू रहेगा, कैपिटल क्यू कॉमन ले लेंगे, राइट। अब यहाँ देखिए V E minus V B, तो V E minus V B बोलें या V E minus V F बोलें, बात तो एक ही है। इस पॉइंट के इसके इसके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है, इसके इसके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस अलग रहेगा या सेम ही रहेगा? सर सेम रहेगा, राइट। तो क्या ये बोल सकते हैं इस, इस प्लेट का चार्ज इस प्लेट का चार्ज कितना था? जहाँ तक मुझे ख्याल है इस प्लेट का चार्ज था minus Q one minus Q two minus Q three और डिवाइडेड बाई इसका वैल्यू कितना था? सी, सी सेवन इस कैपेसिटर, ओके। और Q one Q two Q three ये तीनों वैल्यू कैपिटल क्यू के टर्म में रहेगा। यहाँ भी तो कैपिटल क्यू कॉमन ले लेंगे, राइट। तो इसके बदले ए पुट कर देंगे, इसके बदले ए पुट कर देंगे और इसके बदले ए पुट कर देंगे, राइट। और इन सब में कैपिटल क्यू क्या कॉमन आ जाएगा? हाँ ना बोलिए भाई, आप वहाँ देखिए, अब कैपिटल क्यू कॉमन आ जाएगा तो ऊपर में कैपिटल क्यू और नीचे में कैपिटल क्यू, इन तीनों में कैपिटल क्यू कॉमन आएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब बाद में कैलकुलेशन करके मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा, right. Yes, this is the way, correct. इसका मतलब मेरे पास अगर कॉम्प्लिकेटेड कॉम्बिनेशन रहेगा, आसान वाला नहीं जिसमें सीरीज और पैरेलल, वो तो एक मिनट का काम रहेगा। जहाँ पे आपको ना ही सीरीज ना ही पैरेलल कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है और आंसर भी निकालना है, तो वहाँ पे आपको चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन और इस तरीके का काम करना पड़ेगा, तभी क्वेश्चन सॉल्व होगा, अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। अब उसमें बहुत सारा सिचुएशन है, सिमेट्रिकल, सिमेट्रिसिटी, सर्किट में सिमेट्रिसिटी अलॉन्ग द डायगोनल, कुछ कुछ हम लोग करेंगे, बट मेन थीम तो समझ लें कि मेन थीम सबसे पहला शुरुआत कहाँ से होना चाहिए। मेन क्या था? तो मेन ए था, दिस वन, करेक्ट। यहाँ तक सबको थीम समझ में आ गया एवरीवन? चलिए इसको हटाएं, जस्ट आइडिया दे रहे थे।
क्वेश्चन लिखिए, find equivalent capacitance between A and B. Find equivalent capacitance between A and B. इसको उसको हमको मैं सॉल्व करता हूँ, ठीक है स्टूडेंट, आप साथ में सिर्फ रहिए। अच्छा, जितना भी आपके पास नॉलेज है उसके बेसिस पे तो आप पक्का बोल सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी कैपेसिटर को आप डैम से और नहीं बोल सकते हैं कि पैरेलल है या सीरीज है, राइट। मैंने ऐसे पैरेलल सीरीज पहचानने का तरीका नहीं पढ़ाया है, बट जो स्कूल के नॉलेज के बेसिस पे क्या आप बोल पाएंगे कि पैरेलल या सीरीज में है। और वहाँ पे थोड़ा सा व्हीट स्टोन ब्रिज भी पढ़े होंगे, बट मैंने उसको भी यहाँ पे ख़त्म कर दिया। यहाँ पे व्हीट स्टोन ब्रिज भी नहीं है, राइट। इसका मतलब मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसमें मुझे एक बात पता है कि व्हीट स्टोन ब्रिज क्या होता है और वहाँ पे बैलेंस कैसे रहता है, बट इसका मतलब है कि मैं उसको डिस्टर्ब करते हुए किया, राइट। मतलब जानबूझ के मैं इसको छोटा सा कॉम्प्लिकेटेड एक सर्किट कैपेसिटी का बना दिया। मतलब यहाँ पे आप जितना भी आपके पास नॉलेज था जिसमें के बेसिस पे आप फास्ट होते थे सीरीज़ का, पैरेलल का या व्हीट स्टोन ब्रिज का, वो सा-, उन सब में से कोई भी आपको यहाँ पे हेल्प नहीं करेगा फास्ट होने के लिए। आप चाहिएगा कि एक, यहाँ पे एक मिनट में इसको सॉल्व कर लें, क्या हो पाएगा? पैरेलल सीरीज में रहता तो एक सेकंड में हो जाता, दस सेकंड में होता, राइट। व्हीट स्टोन ब्रिज रहता तब भी पाँच सेकंड में हो जाता, बट यहाँ पे चांस ही नहीं है, राइट। मतलब यहाँ पे बेसिक जो फंडामेंटल है वहाँ से आपको बढ़ना पड़ेगा, करेक्ट है एवरीवन।
चलिए, तो बेसिक क्या है सर, वही काम करना पड़ेगा। इस जिसके बीच में निकालना है सी ए बी, राइट। तो C A B equal to यहाँ पे जब कुछ भी हेल्प नहीं करेगा तो ये हम लोग को बचाएगा Q by V A minus V B, right. और उसके लिए क्या करना चाहिए, इस पॉइंट पे कितना चार्ज देना चाहिए बोलिए, कैपिटल क्यू, और इस पे कितना देंगे, माइनस क्यू। और उसके बाद क्या करना है, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन, राइट। और कितना लूप है, how many loop, दो। इसका मतलब मैक्सिमम हम लोग दो वेरिएबल तक टॉलरेट कर पाएंगे, उससे ज़्यादा रहेगा तो हम लोग से प्रॉब्लम नहीं बनेगा, ये राइट, यस, क्योंकि दो ही, इन दोनों लूप के हेल्प से हम लोग दो इक्वेशन ही डेवलप कर पाएंगे। तो एक काम करते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस पे क्यू वन, तो इस पे कितना रहेगा एवरीवन, जरा बोलिए। Very good, Q minus Q one. और यहाँ पे क्यू वन, तो क्या यहाँ पे लिख सकते हैं माइनस क्यू वन, और यहाँ पे क्या लिख सकते हैं Q minus minus Q one, यहाँ पर मान लेते हैं क्यू टू। तो क्या इस प्लेट, शाहबाज, इस प्लेट, इस प्लेट और इस प्लेट, इन तीनों का सम जीरो बोल सकते हैं? बोल सकते हैं। तो यहाँ पे कितना लिखें कि जीरो हो जाए, यस। तो यहाँ पे कितना रहेगा, और एक मिनट, यहाँ पे कितना रहेगा, माइनस क्यू टू। और इस प्लेट, सब लोग देख पा रहे हैं, इस प्लेट, इस प्लेट और इस प्लेट, क्या इन तीनों प्लेट का सम जीरो बोलेंगे? This, this and this, yes, zero बोलेंगे। वजह सर, ये तीनों को तो खींचकर सर्किट से बाहर निकाल सकते हैं, ये तीनों आपस में जुड़ा हुआ है, बाकी, बाकी किसी के साथ अटैच टच में नहीं था, राइट। तो इसमें जो चार्ज डेवलप हुआ था due to induction before zero, तो आफ्टर भी जीरो ही रहेगा। इसलिए अगर यहाँ पे चार्ज जब तक नहीं दिए थे तब तक इन तीनों पे चार्ज जीरो था, तो अभी भी जीरो ही रहेगा। तो नहीं तो बड़ा कमाल का चीज़ है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज वाला। और सर्किट को, प्लेट को ऐसे देखने का कॉन्सेप्ट ये और भी कमाल का है, राइट। आप समझ ही नहीं पा रहे हैं। जब मैं जाना था ना capacitor में, तो capacitor मुझे एक अलग टाइप का कॉन्फिडेंस डेवलप हो गया था। इससे पहले इतना ना अननोन आता था कि लास्ट में छूट जाता था, सॉल्व ही नहीं होता था। बट एक कंजर्वेशन ऑफ चार्ज वाला कॉन्सेप्ट से अननोन मुझे पहले ही पता चलता कि इसमें कितना अननोन तक मैं टॉलरेट कर सकता हूँ। जैसे दो लूप है तो मुझे पहले ही पता है दो ही अननोन इसमें डेवलप करेंगे, तो उस तरीके से ही हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन के हेल्प से कम से कम वेरिएबल आते थे, राइट। तो यहाँ पे कितना आएगा, क्यू वन क्यू टू, तो यहाँ पे कितना आएगा student, minus Q one plus Q two, right. और इस प्लेट और इस प्लेट का चार्ज को जोड़िए तो क्या माइनस क्यू के बराबर होता है, होता है माइनस कैपिटल क्यू।
होना भी चाहिए था, क्योंकि यहाँ पे जो माइनस क्यू दिए हैं वो इन दोनों पे जाएगा, तो इन दोनों का सम तो माइनस क्यू के बराबर होना चाहिए था। इसका मतलब हम लोग का डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज बिल्कुल परफेक्टली करेक्ट है, राइट। ये पहला बेसिक काम हुआ। तो भाई सर्किट इस टाइप का रहेगा तो आप ये पहला बार एक बार सीख लिए तो दस सेकंड में हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन कर लिए, राइट। इसे आगे बढ़ें, चलिए अब कौन कौन सा लूप में घूमना है एवरीवन, फर्स्ट में और सेकंड में। क्या V, V D minus V D equal to zero कर दे, डी से चले और वापस डी पे आ जाएं। अब ये नहीं पूछना कि सर डी से चलिएगा तो ऐसे चलिएगा ऐसे चलिएगा, भाई क्या फ़र्क पड़ेगा, जैसे भी चलिए, बट यहाँ चलना है और वापस इसी पे आना है, राइट, पूरा एक बार घूम जाना है। तो V D minus V D equal to zero, V D minus V D को क्या ऐसे लिख सकते हैं, V D minus V E, अब plus V E minus V H, हाँ ना बोलते रहिएगा, उसे कॉन्फिडेंस मिलता है, वी एच माइनस वी के, अब वी के, तो आपको नहीं था कि के पे पहुंचने का मतलब आप डी पे पहुंच गए, के और डी और ए डी और के अलग अलग है, सेम ही है potential wise, potential wise point A, potential wise point K और potential wise point D same है। तो क्या आप वी के के बदले वी डी भी लिख सकते हैं ना, इक्वल टू ज़ीरो। आप लोग समझ गए, जो स्टूडेंट आज क्लास में नहीं है वो समझिए कि के का के पॉइंट और डी पॉइंट, तो मुझे इस V D minus V D करना था, but V D equal to V K हम लोग लिख सकते हैं, मान सकते हैं। A point A point, conductor का ये सारा पॉइंट यहाँ से लेकर हर पॉइंट एक सेम पोटेंशियल पे है, तो के पे आने का मतलब पोटेंशियल वाइज हम लोग डी पे पहुँच गए, जो मेरा टारगेट था, is it right. V D minus V कितना लिखे हैं वहाँ देखिए, V D minus V E, Q minus Q one by one, very good, Q minus Q one by one, right. But इस बात का ख्याल रखिएगा कि यहाँ से जो क्यू वन मिलेगा, यहाँ से जो क्यू मिले, यहाँ पे आप इन्हें माइक्रो लिखा है बट उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, don't worry. Plus V E minus V H क्या लिखेंगे, Q two by two, yes. और वी एच माइनस वी के कितना लिखें, yes, minus Q one by two, correct है ना, I equal to what, zero. अब यहाँ पे क्यू माइनस क्यू वन, सबका एलसीएम ले लीजिए स्टूडेंट, एलसीएम लीजिए तो कितना आता है एलसीएम, टू ना, two Q minus two Q one, LCM मैंने टू ले लिया और टू को इधर भेज के जीरो कर दिया। अब प्लस क्यू टू अब minus Q one equal to zero होगा।
यस, तो क्यू टू अब minus three Q one equal to minus two capital Q, एक इक्वेशन ऐसा हो गया। फर्स्ट इक्वेशन जिसमें Q one Q two unknown और कैपिटल क्यू को नोन मानने के लिए बोले थे, पहला इक्वेशन डेवलप हो गया। चलिए अब इस लूप में घूमते हैं। अब V E minus V E equal to zero करते हैं। घूमने का मतलब जहाँ से चले उसी पॉइंट पे वापस आ गए, ठीक है। अब V E minus V E को क्या लिख सकते हैं, V E minus V F, अब plus V F minus V G लिख देते हैं, यहाँ से यहाँ भी आए। अब plus V G minus V H, अब plus V H minus V E, जहाँ से चले तो वहाँ पे आ गए, ठीक है ना एवरीवन। अब V E minus V F equal to what, वहाँ देखिए और बोलिए, बोलते रहिए, डिवाइड बाय what, और इसके बदले कितना लिखे हैं, जीरो लिखे हैं, और इसके बदले V G minus V H कितना लिखे हैं, minus Q one plus Q two अब बाई वन। अब वी एच माइनस भी कितना लिखे हैं, देखिए तो मैंने सही लिखा, आप लोग एक बार कंफर्म कर दीजिए, जो आपको सिखाया वैसा ही लिखा या कुछ अलग लिखा, ठीक है। एलसीएम कितना लेंगे एवरीवन, एलसीएम ले लेते हैं इक्वेशन डेवलप करने के लिए, कुछ नहीं ले, सिक्स एलसीएम ले लें भाई, थ्री वन टू का तो एलसीएम सिक्स ही होगा, और सिक्स को इधर भेज देंगे तो two capital Q minus two Q one और माइनस टू क्यू टू और minus six Q one, confirm करते रहिएगा कहीं पे मुझसे कोई मिस्टेक तो नहीं हो रहा है। माइनस सिक्स क्यू टू और minus three Q two equal to what, zero. देखिए तो मैंने सही लिखा, यस। और टू कैपिटल क्यू, अब क्यू वन को एक साथ कर लेते हैं, माई दिस दिस कितना हो जाएगा, माइनस एट क्यू ना, एट क्यू वन, और क्यू टू को एक साथ कर लेते हैं, this this and this, how much student, छः दो आठ तीन ग्यारह इलेवन, यस, तो eight Q one plus eleven Q two equal to two Q. देखिए तो मेरा सेकंड इक्वेशन डेवलप किया हुआ सही है, सही है, यहाँ तक आ जाइए। अब आप लोग एक काम करें, इक्वेस-, इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व करके Q one, small Q one और स्मॉल क्यू टू का वैल्यू बताएँ in terms of capital Q, क्योंकि कैपिटल क्यू को आपको नोन बोलने, बोले थे मानने के लिए, राइट। एक कुछ ऐसा ही क्वेश्चन नहीं आएगा, x plus y equal to four, फिर two x minus three y equal to सोलह, समथिंग लाइक दिस। यहाँ तक पहले लिखिए, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। इस वाले पार्ट को हटाएँ एवरीवन, दो तीन स्टूडेंट बोलेंगे तभी मैं कंफर्म करूँगा। क्यू वन का वैल्यू कितना आया प्लीज़ बताइए। सबका इतना ही आया है? और क्यू टू का वैल्यू कितना आया है? माइनस टेन। क्या सबका इतना ही आंसर है? देखिए Q one Q two capital Q के टर्म में आ गया। अब आप बस आंसर से एक लाइन पीछे हैं। अब बस मुझे V A minus V B चाहिए, राइट। तो भी, इसका मतलब ए से बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, क्या V A minus V B के लिए क्या मैं V ए माइनस वी लिख सकता हूँ? अब plus V E minus V B लिख सकता हूँ। देखते, देखते तो एवरीवन। और वी ए, ए और ई के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस और डी और ई के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस डिफरेंट है या सेम है, ये पहले बताइए।
तो ए और डी तो पोटेंशियल बाय सेम पॉइंट ना, ए और D potential by different point या same point? Same point, right. तो V A minus V E equal to what, क्या था उसमें? Q minus Q one by one, is it right? Correct everyone? अब plus V E minus V B के लिए कितना? Capital Q minus Q one minus Q two by three, correct है? तो यहाँ पे क्यू वन का वैल्यू पुट कर दें, कितना हो जाएगा? या एल, चलिए एलसीएम ही ले लेते हैं, एक ही बार में कहानी ख़त्म करेंगे। Three capital Q minus three Q one अब प्लस कैपिटल क्यू अब माइनस क्यू वन और minus Q two, how much? Four capital Q minus four Q one और माइनस क्यू टू और divide by three, is it right? चलिए तो सी ए बी और वहाँ पर वैल्यू पुट कीजिए, V A minus V B equal to four Q, Q one का वैल्यू स्मॉल क्यू वन का twenty four Q by forty one और माइनस क्यू टू, तो क्यू टू का वैल्यू कितना है स्टूडेंट? और डिवाइड बाई थ्री। देखिए तो यहाँ तक सही है। तो V A minus V B equal to L C M forty one हो जाएगा ना, फोर्टी वन इंटू फोर, और सब में कैपिटल क्यू को बाहर निकाल लीजिए, कैपिटल क्यू को बाहर लेते हैं बाई थ्री, तो यहाँ पे फोर्टी वन इंटू फोर और minus four into twenty four how much, ninety six, अब प्लस टेन और divided by forty one, is it right? कितना वैल्यू आएगा स्टूडेंट कैलकुलेट करके?
वन सिक्सटी फोर, तो one seventy four minus ninety six कितना, एट, सोलह, सोलह से हंड्रेड सिक्स नहीं रहेगा क्या? हंड्रेड सिक्स कहाँ पे? तो वन सेवेंटी फोर यहाँ पे कितना, सेवेंटी एट ना। चलिए, इतना मेहनत करने के बाद Q by V A minus V B, but यकीन कीजिए आपके पास भी इसके अलावा कोई उपाय नहीं रहता। आप सोच रहे हो कि अच्छा ऐसा हुआ क्या, तो आप जो एग्जाम्पल देखते हैं ना वो सिंपली सिंपल वाला कि हाँ पैरेलल और सीरीज वाला वो हम लोग भी लेंगे, बट पहले हम लोग टफ जोन को पार कर जा रहे हैं, पहले उस चीज़ को पकड़ रहे हैं जो ओरिजिनल था, क्योंकि इसी कॉन्सेप्ट से पैरेलल और सीरीज का जो पैरेलल सीरीज का फार्मूला वो कहीं से तो आया होगा, इसी थीम से आया है। तो Q by Q seventy eight by one twenty three, Q और क्यू कैंसिल, कितना आंसर आया one twenty three by seventy eight microfarad. समझे student, this is the equivalent capacitance, correct हो गया ना? Yes, this is the answer. यहाँ तक सबको समझ में आ गया है कि कैसे सॉल्व करते हैं। जहाँ पे, जहाँ पे पैरेलल सीरीज नहीं नज़र आए और चांस से व्हीटस्टोन ब्रिज भी नज़र नहीं आए, तो वहाँ पे चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। यह रामबाण है, ब्रह्मास्त्र है। और चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन करने के टाइम पे बी केयरफुल कि जितना सर्किट है, लूप है, उससे ज़्यादा वेरिएबल ना नहीं डेवलप करना है, अदरवाइज आपसे नहीं सॉल्व होगा, मुझसे भी नहीं होगा, आपसे भी नहीं होगा, समझे? क्लियर? इसको हटाएं। अब स्टूडेंट यहाँ तक हटा रहा हूँ, इसके बाद यहाँ पे एक लाइन बोलकर आगे निकलूंगा। मान लेते हैं कि अगर एक कैपिटल क्यू मेरा पॉजिटिव है तो माइन ये लेट अस सपोज ये अगर पॉजिटिव है और तब पूछा जाएगा, ऐसे ऐसे पूछा जाएगा कि इस कैपेसिटर में इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन बताइए। मेरे क्वेश्चन को समझे? अगर कैपिटल क्यू पॉजिटिव है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डाले हैं, तो इसके अंदर अगर यहाँ पे सच में चार्ज होता, ये तो हम लोग एक काम किए ना कि चार्ज को डाल दिए, ये तरीका है, बट इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस में लास्ट में चार्ज खत्म हो गया। बट मान लीजिए कि अगर एक्चुअली में चार्ज यहाँ पे रहता तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, अगर यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डालते तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होता। इसका नाम हम लोग तो भाई ये जो क्यू टू पॉजिटिव नज़र आ रहा है वो एक्चुअली निगेटिव प्लेट बना हुआ है, राइट। यहाँ पे निगेटिव चार्ज है नहीं, और जिसको आप निगेटिव सोच रहे थे वो पॉजिटिव बना हुआ है, करेक्ट है ना, एग्री हैं? वैसा वैल्यू आप, आपने ही तो बताया minus ten Q, Q two कितना था, क्यू टू था minus ten Q by forty one. इसका मतलब इस कैपेसिटर का अगर डायग्राम यहाँ पे अगर बनाते हैं, इस कैपेसिटर का कोई मैंने नाम दे दिया, तो इस कैपेसिटर का अगर डायग्राम बनाते हैं और यहाँ पे ई है, यहाँ पे एच है, तो अगर सही से देख रहे होंगे तो ये एक्चुअल में निगेटिव प्लेट था। बट प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले आपको पता था क्या कि निगेटिव है या पॉजिटिव है? नहीं। तो उतना कंफ्यूज होने का रिक्वायरमेंट भी नहीं था, इसलिए मैंने एक बहुत बढ़िया ट्रिक दिया कि इस प्लेट से इस प्लेट पे जाएंगे तो इसका चार्ज लीजिएगा, इस प्लेट से इस प्लेट पे आइएगा तो इसका चार्ज लीजिएगा, राइट। पजल होने का रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ज़्यादा फास्ट रहेंगे। बाद में अगर ऐसा क्वेश्चन कहीं पे जो मैं सिखा रहा हूँ कहीं पे आएगा, अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया, अब मैं एक बार मेरे माइंड में आ गया एक कैपेसिटर का प्रॉब्लम को लोग कैसे कैसे क्वेश्चन सेट किए हैं, अब तब पूछा जाएगा इस कैपेसिटर में इन इस दोनों प्लेट के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन पॉजिटिव प्लेट से निगेटिव प्लेट की तरफ रहता है, राइट, ऐसे रहेगा, करेक्ट है एवरीवन। यहाँ तक समझ में आ गया कि ये ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। अब उसके बाद पूछा जाएगा, ध्यान से सुनिएगा, कि इसमें कोई एक चा-, पार्टिकल है जिसका मास एम है, करेक्ट, और इस पे कुछ अमाउंट ऑफ चार्ज दिया रहेगा, कुछ अमाउंट ऑफ चार्ज, ये चार्ज पार्टिकल है, और तब पूछा जाएगा ये चार्ज पार्टिकल रेस्ट में है, किसमें है, रेस्ट में, और ये प्लेट बिल्कुल वर्टिकल था, हॉरिजॉन्टल नहीं, ये प्लेट कैसे था, ऐसे, जैसे ऐसे है, ऐसे, ठीक है, और ये पार्टिकल रेस्ट में है, और तब इसका मास पूछा जाएगा, या मास दिया रहेगा, मास दिया रहेगा, और तब इस, इस पा-, चार्ज पार्टिकल पे चार्ज और साइन ऑफ चार्ज पूछा जाएगा। तो नहीं था कि जानबूझ के मैकेनिक्स को इन्वॉल्व कर दिया गया। तो भाई इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे ना, अगर ये रेस्ट में है तो एक फोर्स तो नीचे एम जी लगेगा, राइट, इस एम जी को बैलेंस कौन करेगा, करेक्ट है एवरीवन। और इसके लिए इसका चार्ज और इसका इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू, तो सर इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कैसे आएगा, तो भाई कैपेसिटर के बीच में आप सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट जानते हैं, राइट, करेक्ट है ना।
तो सर सिग्मा कहाँ से निकलेगा? तो इसका एरिया दे दिया जाएगा। इतना जो क्वेश्चन सेट कर रहा है उनको तो नॉलेज होगा कि कहाँ कहाँ पे क्या रिक्वायरमेंट होगा। इस प्लेट का एरिया दे दिया जाएगा, करेक्ट? एरिया दे दिया जाएगा तो क्या सिग्मा निकाल लीजिएगा? तो यहाँ से अब यहाँ पे तो क्या लिख सकते हैं, Q dash E equal to M G, यहाँ से एम निकल जाएगा या क्यू डैश निकल जाएगा, एम अगर दिया रहेगा तो क्यू डैश निकल जाएगा। और इस क्यू डैश का साइन क्या होना चाहिए, निगेटिव या पॉजिटिव? तो सर इलेक्ट्रिक फोर्स ऊपर की तरफ लगना पड़ेगा तभी तो एम जी काउंटर करेगा। इसका मतलब इलेक्ट्रिक फोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में लगना पड़ेगा। और इलेक्ट्रिक फोर्स, फोर्स का डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन में तभी होता है जब चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव होता है, राइट? इसका मतलब इस पे जो चार्ज पार्टिकल रहेगा इस सिचुएशन में वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल रहेगा। और यहाँ से हम लोग क्यू डैश निकाल लेंगे। ये थीम समझ में आया कि अगर ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो कैसे बनेगा? चलिए तो फिर सिर्फ आइडिया लेके छोड़ दीजिए, मतलब इस टाइप से भी क्वेश्चन कहीं कहीं पे आ सकता है। हो गया है एवरीवन? इसको हटाएं।
फर्स्ट क्वेश्चन लिखिए, find the equivalent capacitance between A and B. Find the, कुछ लोग के माइंड में हो आए आ रहा होगा, काश सर ये दो हो जाता काम बन जाता, नहीं ये टू ये टू तो ये भी टू तो ये भी टू, अगर कोई पढ़े हुए होंगे तो, बट गलती से ये टू नहीं है वन है। C one two microfarad है, सी थ्री टू माइक्रोफाराड है, सी टू टू माइक्रोफाराड है, सी फोर वन माइक्रोफाराड है और सी फाइव टू माइक्रोफाराड है। Find the equivalent capacitance between A and B. This is the first question. Okay, second question, if A and B connected with a battery of 12 volt, if A and B connected with a battery of 12 volt, then how much charge supply by battery? Then how much charge supply? 12, 1 2. Then how much charge supply by battery at point A? इसका मतलब ये सेकंड क्वेश्चन है कि पॉइंट ए और बी को ऐसे ए और बी के क्रॉस पॉइंट ए और बी, मतलब यहाँ पर लिख लीजिएगा, if point and A and B attach with a battery of 12 volt, correct everyone? Second question में था, then how much charge supply to point A. तो भाई पॉइंट ए पे जो चार्ज, जो बैटरी चार्ज देगा वो पॉइंट बी से लेकर ही तो देगा, बैटरी खुद के पास से चार्ज नहीं देता है, कहाँ से लेकर कहाँ देगा, बी से लेकर ए को देगा, right. Third question, find the direction of electric field, find out the direction of electric field in the capacitor C5. Find the direction of electric field in the capacitor C5. Next question, how much work done, how much work done by this battery? How much work done by this battery? Okay, कौन सा बैटरी? जो 12 वोल्ट का बैटरी जो मैंने अटैच किया पॉइंट ए और बी, वो बैटरी कितना काम करेगा? Correct. Next question, how much energy, electric potential energy are stored in these capacitors? How much electric potential energy are stored in these capacitors? ठीक है, आप लोग को वीडियो नजर आ रहा है? इन दीज कैपेसिटर्स, इन सारे कैपेसिटर में
Okay.
हो गया।
Yes.
ओके एवरीवन, तो इस, इसमें पहला क्वेश्चन का मैं आंसर देता हूँ, दैट्स वाई कि आप सॉल्व करें तो आपको कॉन्फिडेंस रहे। यहाँ से ही मैं नेक्स्ट क्लास पढ़ूंगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में इन सारे क्वेश्चन को ट्राई करके रखना है, ठीक है, यहाँ से next class. Okay everyone, thank you everyone, thank you, thank you. मिलते हैं नौ बजे स्टूडेंट। ठीक।